हम है ना ये नहीं देखते कि मेरी फसल बीस रुपये किलो में ही बिकनी चाहिए।
हम्म।
मैं दूसरे एंगल से देखता हूँ कि मेरा इस फसल पे अगर पाँच रुपये का खर्चा हुआ है ना, दस रुपये में ले जाओ, खुश रहूँगा मैं, डबल पैसे मिल गए भाई।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो किसान हमेशा जीतेगा जिसको ये पता है कि कल मुझे क्या करना है।
मतलब मेरा क्या सवाल है कि कोई भी किसान जब आपसे जुड़ता है तो पूछेगा कि भाई मेरे को पैसा कितना मिलेगा।
हाँ, अब तो बहुत ही अच्छा है। लास्ट ईयर हमने छप्पन करोड़ किया था।
नमस्कार दोस्तों, आज हम हैं दिल्ली एनसीआर में गुड़गांव में, और आज हम एक ऐसे कंपनी के फार्म पे है जो कि आपने देखा होगा बहुत सारे जगह पे सर का इंटरव्यू करोड़ों का टर्नओवर होता है। लेकिन दोस्तों सुनना और आके पूछना ये दोनों के दोनों अलग बात है। तो आज हम सीधा यहाँ पे इनके फार्म पे आए हैं और यहाँ पे देखेंगे किस तरीके से फार्मिंग चल रही है और इनके जो कंपनी है वो किस तरीके से फार्मिंग में काम कर रही है और क्या इनका कॉन्सेप्ट है, क्या आइडिया है जो कि आगे बढ़ता ही जा रहा है। तो वीडियो के अंत तक आपको रुकना है, तभी आपको पता चलेगा कि एग्जैक्ट हो क्या रहा है। तो आपको वीडियो को छोड़ना नहीं है दोस्तों। और एक चीज़ ज़रूर आज कर लीजिएगा, साइड में सब्सक्राइब बटन है वो करते नहीं, आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करना फ्री है, <laughs> सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आज हमारे साथ सर नमस्कार।
नमस्ते जी।
पहले तो आपके कंपनी के बारे में, आपके बारे में बताइए।
जी, मैं rituraj sharma. आ, हम फार्म्स चलाते हैं zetta farms के नाम से, जिसके अंदर थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ये रहता है, आ, इसको आप कॉर्पोरेट फार्मिंग समझ सकते हैं। पूरा का पूरा एक कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर बना रखा है जिसमें हम अलग अलग जगहों पे लैंड लेते हैं, डिफरेंट एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स में लैंड लेते हैं, एक ही फार्म के ऊपर डिफरेंट अलग अलग फसल लगाते हैं जिससे कि डाइवर्सिफिकेशन बैठा रहे और एक फसल जो है दूसरी फसल से प्रभावित नहीं होती। मौसम भी जो है सारी फसल पे एक जैसा प्रभाव नहीं डालता है, मार्केट प्राइसेस भी सारी फसल के एक जैसे नहीं चलती है, राइट। ऐसा नहीं हो सकता कि सारी फसलों की प्राइसेस नीचे गिर जाए। तो इस मॉडल को देखते हुए हमने zetta farms का कॉन्सेप्ट लेके आए।
हम्म। हम्म। धीरे धीरे हम बात करते हैं एक एक पॉइंट पे कि भारत में आप अभी कितने एकड़ पे खेती कर रहे हैं टोटल?
जी जी। अभी टोटल है हमारी खेती तेरह हज़ार एकड़ से ऊपर की खेती है, मोर देन इलेवन स्टेट्स हैं अराउंड।
हम्म। हम्म।
हाँ,
जब तेरह हजार एकड़ की बात आती है तो लोग यहाँ पे सोच रहे होंगे कि तेरह हजार एकड़ आपने खरीद लिया क्या?
नहीं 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 नहीं।
<laughs> वो बताइए थोड़ा डिटेल में।
सो, इसमें बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है कि हमारा कैपेक्स लाइट मॉडल है।
हम्म।
हम चीज़ें खरीदते नहीं हैं।
जी, क्या?
कैपेक्स लाइट का मतलब, कैपेक्स का मतलब है कैपिटल एक्सपेंडिचर।
ओके।
अगर मैं ज़मीन खरीदने में पैसा ब्लॉक कर दूंगा तो फिर मैं खेती कैसे करूंगा?
हम्म। वो पॉसिबल भी नहीं है।
पॉसिबल ही नहीं है। ज़मीनों के भाव तो अलग अलग जगह अलग अलग होंगे, कहीं पे दस लाख रुपए बीघा की होगी, कहीं पे दो लाख रुपए बीघा की होगी, राइट।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारा मॉडल ये रहता है कि हम जनरली बड़ी ज़मीनें, मिनिमम जैसे पचास सौ एकड़ वाली टाइप्स की ज़मीनें लीज पे या फिर राइट टू यूजेज में लेते हैं।
हम्म। जी। हम्म। तो भारत में इतनी सौ एकड़ ज़मीनें कहाँ पे मिलती है?
है तो एक्चुअल में अगर आप प्योर टिपिकल फार्मिंग बैकग्राउंड में देखेंगे तो उसमें तो क्या हो गया, फ्रेगमेंट होता जा रहा है कि हर पीढ़ी दर पीढ़ी अभी एवरेज एवरेज फार्मिंग लैंड दो दो एकड़ की है, टुकड़ा होता जा रहा है।
हम्म। टुकड़ा होता जा रहा है। हम्म।
और बड़े स्तर पे देखा जाए, अगर agriculture डेटा देखा जाए तो टोटल भारत के अंदर पचपन करोड़ एकड़ ज़मीन है, जिसमें से अप्रॉक्सीमेटली पाँच करोड़ एकड़ का ज़मीन का हिस्सा है जो पच्चीस एकड़ से बड़ा है सिंगल होल्डिंग में।
हम्म। जी। अच्छा।
और जिनके पास बड़ा लैंड का हिस्सा है तो उसमें दो ही प्रकार के फार्मर्स हैं, या तो वो बहुत ही अच्छे रिच फार्मर्स हैं जो अच्छी बड़ी खेती कर रहे हैं मशीनरी वगैरह लगा के, या फिर उनके लैंड ओनर्स है ना शहरों में जाके कुछ अपना बिजनेस या काम कर रहे हैं, उनके पास बस ज़मीनें पड़ी हुई हैं और वो सब क्या रेवेन्यू शेयर या बटाई पे काम कराते हैं
ओके। हम्म। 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 मतलब आपके जो फार्मर है कम से कम दस पंद्रह एकड़ बीस एकड़ के ऊपर के हैं, उनसे साथ आपका काम चल रहा है।
उन्हीं के साथ। तो दो तरीके से ही, वही जरूरी नहीं हर बार लीज हो, एक एसोसिएशन भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
जैसे सपोज अगर आपके पास बड़ी ज़मीन है, आप ऑपरेशन नहीं संभाल पा रहे हैं, ठीक है, तो हम हमारे साथ हम हम ज्वाइन करते हैं हैंड,
हम्म। जी। हम्म।
हम्म।
आपने हमें राइट्स दे दिया इस, इसके ऊपर खेती करने के लिए, तो ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर हम लगाते हैं।
जी।
पहले कैपिटल एक्सपेंडिचर हमने नहीं लगाया, ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर इन ज़मीनों में लगाया जाएगा।
हम्म।
ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर मतलब मैं आपको एक कुछ रेवेन्यू का शेयर दूंगा या लीज दूंगा, दूसरा बीज, खाद, है ना, मैन पावर, इन सब का खर्चा हम करेंगे और वो हमेशा साइकिल में वर्किंग कैपिटल चलता रहेगा, फसल आएगी निकलेगी।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। तो जैसे आपने बोला कि भारत के 11 स्टेट्स में आपका काम चल रहा है, तो 11 स्टेट्स में सबसे ज़्यादा आपकी ज़मीन लीज पे कहाँ पे है?
हाँ, सबसे ज़्यादा ज़मीन टेक्निकली लीज पे नहीं है, ऑपरेशनल पार्टनरशिप में हमारी असम के अंदर।
हम्म। असम में है।
हाँ, असम में हम दो चाय के बगान चलाते हैं, तीन चाय के बगान चलाते हैं, सॉरी, तीन चाय के बगानों का टोटल है अप्रॉक्सीमेटली साढ़े सात हज़ार एकड़
हम्म। जी। अच्छा, मतलब सबसे ज़्यादा फार्म आपका वहाँ पे है।
असम में है। हाँ।
तो साढ़े सात हज़ार एकड़ में आपका जब बिजनेस वहाँ पे चल रहा है, तो वहाँ पे ऑलरेडी फार्मर का वो चाय का बगान है, वहाँ पे आप आपके बंदे रहते हैं।
हम्म। हाँ, वहाँ पे तो बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है कि चाय के बगान टेक्निकली बहुत पहले से ही, पिछले सौ सालों से कॉर्पोरेट सिस्टम में ही चल रहे हैं।
जी। वो तो से चलते आ रहे हैं।
आप नोटिस करोगे चाय के बगानों में या स्टेट्स में जब आप जाते हैं तो आपको दिखेगा कि मैनेजर का बंगलो होता है, उनके नीचे सुपरवाइजर्स होते हैं, उनके नीचे पूरी टीम होती है, ऑफिस होता है, अकाउंट्स ऑफिस होता है।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो यही मॉडल हमने पूरे फार्म्स में लगा रखा है।
हम्म।
तो वहाँ तो हमें बहुत अच्छा सा चीज़ मिल गई थी, बनी बनाई सिस्टम था, हमने बस हमारी मैनेजमेंट टीम वहाँ लेके आए और ऑपरेशंस का जो पूरा मैनेजमेंट था वो हमने हमारे अकॉर्डिंग चलाना शुरू कर दिया।
हम्म। हम्म। आपके वहां पे जाने से चाय के बगानों के फार्मर को क्या फायदा हुआ?
राइट, ये आपने बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन किया। अब होता क्या है, जब कोई आदमी चाय का बगान ही चलाता है तो उसका प्योर फोकस सिर्फ चाय के बगान पर रहता है।
वो तो है।
हम कहते हैं कि हम उसको एज अ फार्म देखते हैं और ओवरऑल डेवलपमेंट में देखते हैं, क्योंकि चाय के बगान में भी साइकिल्स आती है।
हम्म। हम्म।
दिसंबर से मार्च के बीच में तुड़ाई नहीं होती चाय की, तो उस समय कैश क्रंच आता है।
हम्म। अच्छा।
और ये खेती में ही नहीं, हर बिजनेस में एक सत्य है कि जब आपके कैश फ्लोज नहीं आते ना तो बिजनेस रुकने लग जाता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
हर महीने कुछ ना कुछ आता रहेगा तो आपको भी सहूलियत रहती है, आपके नीचे जो काम कर रहे हैं उनको भी सहूलियत रहती है, क्योंकि हर जगह पे ऐसा ही बिजनेस होता है।
हम्म। हम्म।
जैसे एसी सर्दी में नहीं बिक रहे हैं तो क्या एसी कंपनीज वाले सैलरी नहीं बांटते क्या?
हाँ हाँ हाँ। हम्म। नहीं नहीं, वो बाटे की।
बांटेंगे, राइट। तो वही वाला चीज़ है।
हम्म।
अब जैसे जनवरी से मार्च के बीच में अगर वहाँ पे चाय की पत्ती की तुड़ाई नहीं भी हो रही तो भी मुझे उन लोगों को सैलरीज देनी है, क्योंकि वहाँ पे परमानेंट लेबर है।
हम्म। नहीं, लेबर को आप सैलरी दे रहे हैं।
लेबर मतलब वही फार्मर्स जो है हमारे पास, हाँ, तो उनको फार्मर्स ही बोलते हैं।
हाँ, जो फार्मर्स है। हम्म।
तो उनको permanent man power, permanent workforce बोला जाता है। तो टेक्निकली हमारी डेजिग्नेशन जो है, हमने कंपनी बना ली तो डेजिग्नेशन में हम लेबर नहीं बोलते, डेजिग्नेशन इज कृषिवीर।
हम्म। हम्म।
तभी तो उनको वो ग्लैमर आ रहा है, तभी तो उनको काम करने का मजा आ रहा है।
हाँ, वो तो है, वो तो है। <laughs> नहीं, वो तो है, फार्मिंग में तो कृषिवीर ही बोलना चाहिए, और फार्मिंग है तो सब है, नहीं तो कुछ भी नहीं है।
राइट, बिल्कुल।
मेरे को एक चीज़ और यहाँ पे नहीं समझ में आई कि आपने मान लीजिए एक एकड़ का, मान लीजिए सौ एकड़ आपका मिनिमम है कि जहाँ पे पचास एकड़ सौ एकड़ होना चाहिए, तब आप वहाँ पे जाके ऑपरेशंस करते हैं, क्योंकि उतना तभी वायबल हो सकता है आपकी जो कॉस्ट वहाँ पे आप लगाएंगे, वहाँ पे आप सुपरवाइजर लगाएंगे, सब लगाएंगे।
हाँ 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 हाँ, करेक्ट, हाँ जी, बिल्कुल, हाँ हाँ, करेक्ट, जी,
तो ऑलरेडी चाय के बगान वहाँ पे पहले सालों से चल रही है, बराबर है, तो किसानों को वहाँ पे क्या फायदा होगा, मुझे ये नहीं समझ में आया।
हाँ हाँ।
पैसा बढ़ोतरी होगी उनकी या उनकी क्या दिक्कतें क्लियर होगी?
मैं पैसा पैसा बढ़ोतरी नहीं होती वहाँ पे, बढ़ोतरी नहीं होती वहाँ पे, कंसिस्टेंसी आती है।
हम्म। हम्म।
पहले जनरली चाय के बगानों में अगर जैसे ध्यान नहीं दिया जा रहा, और चाय एक बहुत ऐसी चीज़ है जो पूरा भारत पीता है, अगर अपन सिर्फ चाय की बात करें तो अपने आप में चाय बगान को चलाना, अगर आपने छोटे छोटे ऑपरेशन में ध्यान दे दिया तो चाय का प्रोडक्शन, चाय की क्वालिटी सब सुधर गई।
हम्म। हाँ, वो तो। हम्म हम्म। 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 मतलब आप बोल रहे हैं कि प्रोडक्शन में आप ध्यान देते हैं, प्रोसीजर में ध्यान देते हैं, ठीक है।
ध्यान देते हैं तो काम ज़्यादा आता है, प्रोसीजर में ध्यान देते हैं तो हमारे बगान की कमाई ज़्यादा होती है, लोगों को काम ज़्यादा मिलता है।
हम्म। तो पैसा इसमें कैसे मैनेज होता है आपका?
चाय सेल होने से सब पूरी एंड टू एंड, चाय की पत्ती की तुड़ाई हुई, उसको फैक्ट्री में डाला, ठीक है, फैक्ट्री से मेड टू
चाय सेल आप ही करते हैं खुद? हाँ। हम्म। काम हमारे फार्मर्स ही करेंगे, बस आप मैनेजिंग कर रहे हैं।
मैनेजिंग कर रहे हैं और प्लस उनको कंसिस्टेंट दे रहे हैं ना।
हम्म।
चाय के बगान में पहले से ही सैलरी का कॉन्सेप्ट होता था, नॉर्मल खेती में नहीं होता है, इसलिए
हाँ। <laughs> अच्छा, वहाँ पे मैनेजमेंट में जाके आप बस ये कर रहे हैं कि उनका प्रोडक्शन बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, वहाँ पे लोगों की सैलरी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, एक कॉर्पोरेट लेवल लाने की कोशिश कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं।
हाँ करेक्ट, कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल सही बात। हाँ
ठीक है, मैं एग्जांपल के तौर पे पूछता हूँ, अब मेरे यहाँ पे मान लीजिए मेरा सौ एकड़ कैप्सिकम का फार्म है, तो वो प्रोसेस आप कैसे करेंगे अगर मैं आपके साथ?
हाँ, ये आपने ये ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे अपन। अब आपका कैप्सिकम फार्म है, कैप्सिकम की फसल सात महीने के लगभग ही चलेगी, राइट।
हाँ हाँ जी जी,
शुरू के पैंतालीस दिन तक हो सकता है कुछ भी नहीं आएगा, है ना, क्योंकि वो तो पैदा बड़ा होगा, सब चीज़ होएगी, आप है ना वो प्रूनिंग भी करोगे, सब चीज़ कर दोगे उसके अंदर।
नहीं आएगा। हम्म हम्म हम्म
तब तक क्या अपन लोगों को पैसे नहीं देंगे? अब हमने वहाँ पे एक फील्ड ऑफिसर रखेंगे हम सबसे पहले, उसके नीचे सुपरवाइजर्स होंगे, वो सारा काम करेंगे, क्योंकि खेत में काम है, जैसे आप यहाँ भी देख रहे हो मल्चिंग लगी है, ड्रिप लगी है, हम होल्स भी करेंगे, ये सब काम तो शुरू में करना ही है।
हाँ। हम्म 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 हाँ, वो तो है। नहीं, जब कैप्सिकम हम लगाते हैं तो शुरुआत में मल्चिंग पेपर बिछाते हैं, ड्रिप लगाते हैं, तो इसके लिए जो हमारे किसान और किसान जो दूसरे किसान के काम में आते हैं तो उनको हम पेमेंट तो देते ही रहते हैं, रोकते नहीं है पहले पैंतालीस से पचास दिन तक।
हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ रोकते नहीं है, राइट, हाँ हाँ।
तो आप जब हमारे साथ आएंगे तो वहाँ पे क्या होगा, वो प्रोसेस बताएं।
तो अब मैं ऐसे बताता हूँ, इसका ज़्यादा अच्छा तरीका पता है कैसे है, जब छः महीने बाद कैप्सिकम हटेगी और जब दूसरी फसल लगने में जब दो महीने रहेंगे, तब आप जब लोगों को नहीं बुला रहे होंगे तो उन लोगों को पैसे नहीं मिल रहे होंगे, लेकिन हम देते हैं तब भी
हम्म हम्म हम्म, हाँ, मतलब कैसे सैलरी आप देते रहेंगे तब भी?
देते रहेंगे। यही बात, यही तो कॉन्सेप्ट है, तभी तो लोग हमसे जुड़े रहते हैं। मतलब मैं हर महीने दूंगा,
अच्छा, मतलब मान मान लीजिए मेरे खेत में आप आ गए, मेरा सौ एकड़ का फार्म है, मेरा फार्म सात महीने चल रहा है, बाकी के तीन महीने में जो उनको उनको हम कितना देते रहेंगे, जितना हम पहले देते थे उतना ही देते रहेंगे।
हाँ कुछ भी नहीं हो रहा तो भी मिलेगा उनको, उतना ही देते रहेंगे। लेकिन ये तो छः महीने का प्रोसेस है, कैप्सिकम की तो रोज़ तुड़ाई होगी, दो दिन में एक बार हो जाएगी, अलग अलग फार्म जिस तरीके से अपन ने मैनेज कर रखा है पॉलीहाउस में या किसी में भी, उस तरीके से चलेगा।
हम्म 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 हम्म
लेकिन उसके बाद भी तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो उस पैसे का जो मैनेजमेंट है वो जनरली किसान नहीं करते।
हम्म
किसान हमेशा क्या है ना, मैक्रो लेवल पे सोचता है, डेढ़ लगा के ढाई आ गए, अब खत्म हो गया, बिजनेस वहीं खत्म कर देता है।
हम्म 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 वैसे होता है, हाँ।
हम बिजनेस को वहाँ खत्म नहीं करते, हम इसको डेढ़ लगा के ढाई नहीं मानते, हम ये बोलते हैं कि हर महीने के बीस हज़ार रुपये लग रहे हैं, ये लगेंगे ही लगेंगे, और हमें कैसे भी करके हर महीने के तीस हज़ार रुपये लाने हैं, चाहे मैं कैप्सिकम बेच के लेके आऊँ, चाहे मैं खाद बेच के लेके आऊँ, चाहे मैं मेरे दूसरे फार्म से बेर बेच के लेके आऊँ, क्योंकि मैं कंपनी हूँ।
हम्म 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 हाँ।
आप ऐसे बोल सकते हो it is not type of typical salary salary जैसा चीज़, ये एक ऐसा है मंथली सिक्योर्ड इनकम जैसा सिस्टम बन गया, जिसके अंदर उनको ये सहूलियत है कि अगर वो खुद से खेती कर रहे होते, राइट, तो प्रॉब्लम क्या आती कि भाई कभी कैप्सिकम की फसल अच्छी नहीं हुई तो, तो वो नुकसान किसको झेलना पड़ता, उस आदमी को झेलना पड़ता जिसने लगाई, जिसने पैसे मिलते भी हैं।
हम्म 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 हाँ, लेकिन कैप्सिकम में लाखों रुपए मिलते भी है कभी कभी।
हाँ, तो वो वही एवरेजिंग है, कभी मिला कभी नहीं मिला, कभी प्राइसेस डाउन हो गई कभी अच्छी हो गई, लेकिन इन सारे जो रिस्क थे इससे हमने उन लोगों को हेज कर दिया।
<laughs> हाँ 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 हम्म
लीज जैसे आप, आप सौ एकड़ के आपने, आपका ज़मीन आपके पास है, मैंने आपसे एक करार करूंगा जिसके अंदर मैं हो सकता है आपसे पर एकड़ आपको एक लीज दे दूंगा।
जी, मेरे पास है मान लीजिए, हाँ। हम्म हाँ।
आपने बोला कि पच्चीस हज़ार रुपये पर एकड़ की लीज है मेरी, तो, तो मैं आपको वो दे दूंगा।
हाँ। मुझे हाँ।
आपने बोला मेरे को लीज नहीं करनी, मेरे को लगता है आप लोग काम अच्छा करते हो, मैं तो रेवेन्यू में हिस्सा लूँगा, जितना भी रेवेन्यू आएगा उसका वो बटाई जैसे बोलते हैं,
हम्म हाँ। हाँ, मतलब जैसे फार्मर है, जैसे लैंड है, जहाँ पे जैसी क्रॉप है, उस हिसाब से आप एसोसिएशन करते हैं लैंड ओनर से।
करते हैं लैंड ओनर से। ये लैंड ओनर का एसोसिएशन खत्म हो गया।
हाँ।
अब आप ही अगर आके बोलते हो भाई मैं इस फार्म को, तुमने मेरे को लीज तो दे दी, मैं मैनेज करना चाहता हूँ, मेरे पास टीम वीम सब है।
हम्म। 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 हम्म।
मैंने कहा ठीक है, तो आपको टीम और उसका बजट दिया जाता है लेट से आठ लाख रुपए सालाना, अब आप इसमें चला लो, ठीक है, आप अपने भी पैसे निकाल लो, ये कर लो, ये यील्ड हम लेके जाएंगे, ठीक है।
हम्म। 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 जो यील्ड निकलेगा आप लेके जाएंगे। हाँ ठीक है।
अब मैं आपको बीज के पैसे दूंगा या फिर पौध के पैसे दे दूंगा, खाद के पैसे देंगे, स्प्रे मशीन लेके आएंगे, पावर, ट्रैक्टर, टिलर, सब चीज़ हम लेके आएंगे, सब चीज़ का किराया हम देंगे, मतलब खर्चा सारा।
हम्म। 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 ये हो जाता है मैनेज सारा?
हाँ हाँ, क्यों नहीं होता, हर जगह पे ट्रैक्टर तो मिलता ही, जरूरी थोड़ी खरीदना,
<laughs> हाँ, ये बात भी है, वहां पे भी रेंट सिस्टम वो तो है।
रेंट तो है ही। आप कर रहे होते तो आप अपने से उस उस खेत के लिए कर रहे होते और पूरा रिस्क भी उस खेत पे रहता।
हम्म।
हम क्यों कर पा रहे हैं?
हम्म।
आप आप सिक्योर कैसे हो?
हम्म।
आप लैंड ओनर थे, आपको वो पैसा मिल गया। आप बोलते हो भाई अब ठीक है, मैं तो घर बैठूंगा, मेरे को तो लीज मिल चुकी, अब मेरे को कुछ नहीं करना।
कैसे कर पाते, इतना झंझट है। <laughs> हाँ।
ये ये स्केल का ही खेल है। मैं सबको ये बात बोलता हूँ, हर जगह पे मैंने ये बात बोली है कि पूरे भारत की खेती एक साथ कभी फेल नहीं हो सकती।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब जो वेदर है और मार्केट प्राइस है, सारी फसलों के लिए एक साथ अनफेवरेबल नहीं हो सकता।
ये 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 पॉइंट ऑफ व्यू आपका सही है दोस्तों। ये बात अगर सही है कि पूरे भारत की अगर खेती पकड़ते हैं तो एक टाइम पे मान लीजिए कहीं कॉफी निकल रहा है, कहीं गन्ना निकल रहा है, कहीं कुछ निकल रहा है, कोई वेजिटेबल्स निकल रहा है, कहीं आम निकल रहा है, तो आम की सीजन में आम, तो वो हर टाइम पे वैसे रहेगा।
हाँ बिल्कुल, आम आएगा बिल्कुल।
थोड़ा सा मुझे आपके यहाँ गुड़गांव का जो आपका मेन फार्म है उसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए।
मैं ऐसे बताता हूँ, यहाँ पे मेनली हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स है और साथ ही साथ हमने थोड़ा सा प्लांटेशन भी कर रखा है।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे आप आंवले का प्लांटेशन देखेंगे जो निकल चुका है, अभी इसकी प्रूनिंग बाकी है, ठीक है।
हम्म।
तो आंवला तो आंवला है, आंवले के नीचे हमने इंटरक्रॉपिंग कर ली।
मतलब इधर कैप्सिकम भी दिख रहा है मुझे।
हाँ, इधर ब्रोकली लग रही है, इधर वाटरमेलन की फसल लगा रखी है, है ना, इधर हमने वो चाइनीज़ कैबेज, लेटस।
हम्म। हम्म। जी, वाटरमेलन मस्कमेलन है। हम्म।
अब ये अब ये जगह टू जगह, अब गुड़गांव है, गुड़गांव में आपके ये एक्जॉटिक आसानी से बिक सकता है, इसलिए हम यहाँ लगाएंगे।
हम्म। हम्म। हाँ।
मैं राजस्थान के किसी गांव में जाके ब्रोकली नहीं लगाऊंगा, वहाँ पे हम सरसों ही लगाएंगे साहब, आसानी से हो गया और करो, बेच दो।
<laughs> हाँ, मतलब ये पॉइंट है जहाँ पे जैसा जियोग्राफिकल वातावरण, क्लाइमेट, उस हिसाब से आप वहाँ पे ढल के उस हिसाब से आप उत्पादन लेना चाहते हैं।
हाँ हम्म, उस हिसाब से। हाँ, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, नॉट ओनली विद वेदर और ये सब चीज़ें, सेल्स मार्केट को देखते हुए भी।
हम्म। तो आपके पास कितने लोग हैं जो इतना मैनेज करते हैं?
टोटल हमारी टीम है, अगर कृषि वीर और सबको मिला के देखा जाए, सारे लोगों को, मतलब चाय बगान के और सारे लोगों को मिला के अराउंड चार हज़ार लोग काम कर रहे हैं हमारे साथ, जिसमें जिसमें सेंट्रल टीम में अप्रॉक्सीमेटली 120 लोग हैं।
हम्म। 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 अच्छा, 4000 लोग काम है। हम्म। हाँ, वो इम्पोर्टेंट है सबसे ज़्यादा कि 120 लोग जो है वो मेन काम कर रहे हैं यहाँ कहाँ से, गुड़गांव से?
हाँ। हाँ, वो गुड़गांव से, हाँ गुड़गांव से, गुड़, पूरे गुड़गांव में नहीं, जैसे फार्म मैनेजर्स वगैरह अपनी अपनी लोकेशंस पे हैं, क्योंकि उनका ट्रैवल रहता है, होता है ना बीच बीच में ऑडिट टीम, एग्रोनॉमी टीम भी जाती है।
अच्छा, पूरा मैनेज करते हैं। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म,
ये बहुत इंटरेस्टिंग, बिल्कुल कॉर्पोरेट जैसा ही सिस्टम है हमारा।
हम्म, हम्म,
हम है ना ये नहीं देखते कि मेरी फसल बीस रुपये किलो में ही बिकनी चाहिए, मैं दूसरे एंगल से देखता हूँ कि मेरा इस फसल पे अगर पाँच रुपये का खर्चा हुआ है ना, दस रुपये में ले जाओ, खुश रहूँगा मैं, डबल पैसे मिल गए भाई।
हम्म, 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 हम्म। हाँ, ज़्यादा झंझट में नहीं है, 3 पट 4 पट करने की जरूरत नहीं है।
मैं उस तरीके से देखता हूँ, नहीं करना ही नहीं मुझे, उस चीज़ को पीछे मत भागो।
ये बिजनेस कैश फ्लोज का है, ना कि हाई मार्जिन जनरेट करने का।
हम्म।
हाई मार्जिन अपने आप आ जाते हैं।
हम्म।
खेती में सबसे अच्छी चीज़ ये है, जो उगेगा वो बिकेगा, प्राइस की गारंटी नहीं है, ठीक है।
हाँ, ये फिक्स है, आपने तो क्लियर।
माँ मंडी में लेके जाओ माल, एक रुपये में बिक जाएगा, सौ रुपये में बिक जाएगा, बिकेगा तो है।
हम्म। हम्म।
तो कैश फ्लोज लाना जरूरी है। नॉर्मल किसान दूसरा नॉर्मल किसान क्यों विन करता है, उसका रीज़न ये है कि उसको पता है कि आज मुझे क्या करना है, कल मुझे क्या करना है।
हम्म।
कंपनीज के लेवल पे, हमारे लेवल पे हमें क्या दिक्कतें आती थी, हम पहले ये गलती करते थे, अब सीख गए चीज़ें, टाइम के साथ ही सीख रहे हैं हम भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमारे साथ क्या होता था कि हमें नहीं पता होता था कि अब क्या करना है, तो हमारे जैसे एग्रोनॉमी टीम पहले शेड्यूल बनाती थी, एक महीने का शेड्यूल है साहब, इस फसल के अंदर ये ये कर लेना, जैसे चाइनीज़ कैबेज है इसमें एक महीने में ये ये काम होंगे, लेकिन बताती है।
हाँ। हम्म। अच्छा, वो पहले आपकी टीम बताती थी किसानों को।
लेकिन अब प्रैक्टिकल चीज़ पे आते हैं, उस टीम ने तो बोल रखा है कि आज से सात दस दिन बाद इसमें ये स्प्रे कर देना, ठीक है, लेकिन इससे एक दिन पहले बारिश हो गई, अब स्प्रे नहीं होगा।
हम्म। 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 नहीं।
अब ये, ये उसने जब शेड्यूल बनाया था एक महीने का, तब थोड़ी लिख रखा था उसमें कि उसमें बारिश होएगी, उसको थोड़ी पता है ये बात, ठीक है।
<laughs> ये तो है, ये तो बात सही कही आपने।
लेकिन नॉर्मल किसान इस चीज़ को बहुत आसानी से असेस कर लेता है क्योंकि वो रोज़ फार्म पे जा रहा है, राइट।
हाँ।
इसी वजह से जो अब हमारी डेली टास्क शीट रोज़ लिख के आती थी, ऑडिट टीम आ रही है, हम यहाँ पे सैटेलाइट इमेजरी भी देख रहे हैं, तो उन सब चीज़ों से पाँच छः जगहों से डेटा को कंबाइन करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो अब हम पहले एक महीने पे थे, आज हम तीन दिन पे आ चुके हैं।
हम्म।
तो आज हमें ये पता रहता है तीन दिन में क्या काम करना है, तो हम और अच्छा बनते जा रहे हैं।
अच्छा। अच्छा।
वो किसान हमेशा जीतेगा जिसको ये पता है कि कल मुझे क्या करना है।
आमतौर पे किसान क्या सोचता है कि अगर मैं इनके साथ कोलैबोरेशन करता हूँ या इनके साथ कनेक्ट होता हूँ तो मुझे सालाना सौ एकड़ में क्या दस लाख मिलेगा या बीस लाख मिलेगा या एक करोड़ मिलेगा या कंपनी आपकी बड़ी हो जाएगी, हम तो छोटे ही रहेंगे।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। हाँ हाँ।
ये सवाल बेसिक सवाल है और मेरे मन में भी आएंगे, जो देख रहे हैं उनके मन में भी आएंगे।
बिल्कुल आएंगे, बिल्कुल सही बात है।
उसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करके बताइए।
आप ऐसे मान लीजिए जब कॉर्पोरेट सिस्टम आता है या कहीं पर भी, ऑब्वियसली बात है कि अगर हम पैसा लगा रहे हैं तो हम चाहेंगे सबसे पहले हमारा पैसा तो रिकवर हो, चाहे किसी भी फॉर्मेट में लगे।
हम्म। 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 हम्म।
चाहे आप लैंड ओनर में आपको लीज दूंगा तो मैं उसकी रिकवरी किससे करूँगा, फसल से ही तो करूँगा।
हम्म।
और मैं अगर आप वहाँ पे जो लोग हैं, ऑफिसर्स हैं, उन सबको सैलरी दे रहा हूँ, उसकी रिकवरी भी फसल से ही होगी।
जी।
तो हम क्या चाहेंगे, इसको आप ऐसे ले लीजिए, अगर लैंड ओनर है और वही हमारे साथ मिलकर काम करता है, इसको ज़्यादा अच्छे से समझने का तरीका है एफपीओ मॉडल।
हम्म। हम्म। हम्म।
एफपीओ है, उसके सपोज तीन सौ किसान है, हमने उन एफपीओ को बोला कि आप हमारे साथ जुड़ जाओ, जितने भी ये तीन सौ किसान हैं इन सबको हम मंथली इनकम देना शुरू कर देते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब किसी किसान के पास दस एकड़ होगी, किसी किसान के पास दो एकड़ होगी, हम सारी मिला के हज़ार एकड़ में लेट से पाँच फसल लगाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
कोई फसल अच्छा देगी, कोई फसल कम देगी, किसी जगह पे स्ट्रॉबेरी लगी, किसी जगह पे बाजरा लगेगा।
हम्म। ऐसे भी तो हो सकता है ना, मान लीजिए आपने कि, कि सौ किसानों सौ एकड़ में एसोसिएशन मेरे साथ हो गया, आप मुझे लीज दे रहे हैं, मैंने बोला मैं मैनेजमेंट करूंगा और मैं फसल को अच्छा लाऊंगा ही नहीं, खराब कर दूंगा वहीं पे।
हाँ। लीज दे रहे हैं। तो, तो, तो आपको उसके अलावा कुछ मिलेगा ही नहीं ना, वो नुकसान होगा तो मैं अगले साल खाली भी तो कर जाऊंगा।
हाँ, नहीं आपका भी नुकसान हो सकता है ना इसमें बड़ा।
भाई, मे-, मेरा तो हो गई।
हम्म।
हम उसको इस तरीके से नहीं, देखो ये बिजनेस थोड़ा सा ट्रस्ट का है, आपको करना पड़ेगा।
ट्रस्ट तो है, ट्रस्ट तो करना पड़ेगा।
अब उसमें ऐसा है कि अगर कोई नुकसान होता भी है तो मैं भी तो, अब आप इसको देखिए, कंपनी के अंदर कोई इंसान अगर काम नहीं करता तो वो निकाला भी जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
ऐसे मान लीजिए मैं, मैं आपको अगले साल क्या बोलूँगा, ठीक है मैं आपसे ज़मीन ले ली लेकिन मैं आपसे काम नहीं कराऊंगा क्योंकि आप करते नहीं हो।
हम्म। हम्म। मतलब फॉर एग्जांपल अगर आप किसी के साथ एसोसिएशन करते हैं तो वो आपके कंपनी में ही आ जाता है, आपके साथ एक कॉर्पोरेट लेवल पे ही काम करता है।
एक तरीके, क्योंकि फिर मैं चाहूँगा ना कि वो मेरे अकॉर्डिंग काम करेगा।
हम्म।
आप ऐसा नहीं कि आप बोल रहे हो कि मैं मेरी ज़मीन मैंने आपको दे दी तो लीज तो मेरे को मिल गई, अब मैं ही मैनेजमेंट करूँगा, तो आप आपके अकॉर्डिंग थोड़ी मैनेजमेंट करने देंगे।
हम्म।
हम हम बताएंगे कि आपको आज ये करना है तो करना ही पड़ेगा।
हम्म।
हम चेक भी करने आएंगे, हम हर पंद्रह दिन के अंदर ऑडिट आती है,
<laughs> हम्म, हम्म, हम्म।
हम्म।
आपने लिख तो दिया आज मैंने इरिगेशन किया है और नहीं किया हो तो तो नुकसान टेक्निकली अब इनडायरेक्टली मेरा हो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बिल्कुल वैसा ही कॉन्सेप्ट है जैसा कॉर्पोरेट में चलता है कि अगर एक पर्सन काम नहीं कर रहा है तो उस आदमी को हटा के दूसरा आदमी वहाँ पे आएगा।
हम्म। फिर भी अगर वो कितना कमा सकता है, अगर एक अच्छा किसान हो, वो अच्छे तरीके से खेती करेगा, उसमें शेयरिंग ले लेगा मान लीजिए अगर बेसिक लेवल पे।
इसका है ना, आ, ये सब चीज़ें तो वैसे क्रॉप पे डिपेंड करती है, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो हम टेक्निकली इसको ज़्यादा अच्छे से असेस करने का तरीका ये है कि अगर कोई किसान, अगर आपकी ज़मीन पे हॉर्टिकल्चर क्रॉप अच्छे से हो ही रहा था, इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ ही था, कैप्सिकम वगैरह की आप बात करते हो तो उसमें तो लाखों एकड़, लाखों रुपए एकड़ की भी कमाई हो ही जाती है, है ना, तो वो उस अकॉर्डिंग कमाई हो जाएगी।
हम्म, वो तो है। हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म। वो तो है। हम्म। हम्म।
लेकिन अब मज़े की बात ये होगी कि आप लोगों का खर्चा नहीं हो रहा, तो अपन खर्चे पे बेनिफिट देखिए, तो खर्चे पे बेनिफिट जो है वो पहले से इंक्रीज हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
आप ये मान के चलो डबल हो सकता है कि भाई अगर कोई किसान लाख रुपए लगा के डेढ़ लाख कमा रहा था तो पचास हज़ार रुपये की कमाई हुई।
हम्म। हम्म।
हमारे साथ जुड़ने के बाद आप इसको ऐसे ले कि लाख रुपए लगा के डेढ़ लाख नहीं कमा रहा वो, अब वो बिना पैसे लगाए डेढ़ लाख कमा लेगा।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, पैसा आप लगा रहे हैं।
पैसा हम लगा रहे हैं और मैं आपको दस हज़ार रुपये भी महीना देता हूँ तो एक लाख बीस हज़ार रुपये तो यही आ गए।
हम्म। साल का एकड़ में?
हाँ नहीं, total, in total person wise.
नहीं नहीं, total पर्सन वाइज।
और फिर मैं ये बोल रहा हूँ कि हर एकड़ के अंदर से लेट से कि मैंने दस हज़ार रुपये एकड़ का आपको है ना प्रॉफिट का शेयर भी दे दिया, सौ एकड़ थी तो दस हज़ार रुपये उससे आ गए, तो वो और पैसा मिल गया आपको दस लाख रुपये वैसे।
हम्म। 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 मतलब मेरा क्या सवाल है कि कोई भी किसान जब आपसे जुड़ता है तो पूछेगा कि भाई मेरे को पैसा कितना मिलेगा।
हाँ,
एक तो इंसेंटिव आपका बोल रहे हैं, इंसेंटिव अगर फसल वो अच्छी लाता है तो इंसेंटिव देंगे।
इंसेंटिव लाता है, करेक्ट।
एक्चुअली ये तो वो डिटेल में जब बैठेगा आपके साथ तभी क्लियर होगा।
इसको मैं बहुत अच्छे से ऐसे बताऊं, अगर किसी किसान के पास बड़ी ज़मीन है ना तो वो हो सकता है मेरे साथ आके है ना बहुत ज़्यादा कमाई नहीं करेगा, क्योंकि वो खुद पहले से अच्छा कमा रहा होगा।
हम्म। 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 हम्म।
छोटे ज़मींदारी जो किसान है ना वो मेरे साथ जुड़ के ज़्यादा अच्छे से कमा पाएंगे।
हम्म। वो दस लोग इकट्ठा आएंगे।
हाँ, बड़ी ज़मीन हो जाएगी, सबको मंथली भी मिलने लगेगा, सबको काम भी मिल जाएगा, एक साथ मशीनरी और सिस्टम्स भी बैठेंगे और काम अच्छा हो जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
क्योंकि बड़ा किसान जिसके पास सौ एकड़ ज़मीन है उसने खुद ने खुद के ट्रैक्टर वगैरह सब ले रखे होंगे पहले से,
हम्म। तो लीज आप सालाना वो ज- जगह के हिसाब से करते हैं?
जगह के हिसाब से करते हैं।
हम्म। हमारे यहाँ पे कि बीस पच्चीस हजार रुपये लीज है जमीन का एक एकड़ महाराष्ट्र में।
तो और हाँ यही होती है, हाँ हाँ
तो कि एक तो पहली चीज़ तो आप लीज भी दे रहे हैं, दूसरी चीज़ जो आप फसल किसान भाई लगा रहे हैं वहाँ पे जो मुनाफा आ रहा है उसमें आप इंसेंटिव भी दे रहे हैं, तीसरी चीज़ क्या है कि सारा ऑपरेशन सिस्टम आप देख रहे हैं।
हाँ हाँ, इंसेंटिव भी दे रहे हैं, हम देख रहे हैं, उसका पैसा भी हम लगा रहे हैं।
हाँ, ऑपरेशन का पैसा भी लगा रहे हैं, जो वहाँ पे काम कर रहे हैं आप वहीं पे सारा लगा रहे हैं।
हाँ
तो बढ़िया है, ये सारी चीज़ें तो मेरे दिमाग में आ गई, बहुत ही शानदार।
हाँ
अच्छा ये बताइए, अभी तक जो आपके साथ किसान भाई जुड़े क्या वो खुश है?
हाँ, मैं कैसे बताऊं, हम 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 भी खुश हैं क्योंकि फिर से चाय बागान का एग्जांपल लेते हैं।
अच्छे तरीके से? <laughs>
हमने थोड़ा बहुत अच्छा किया, हमें अप्रिशिएशन लेटर भी आया हमारे वहाँ से चाय मजदूर संघ से।
हम्म।
तो हमारे साथ जब जुड़े तो पहले वो है ना दिन की पंद्रह लाख पंद्रह किलो है ना चाय तोड़ते थे एक आदमी, आज वो छब्बीस किलो तोड़ रहे हैं।
हम्म। क्योंकि आपने वहाँ पे इंसेंटिव किया तोड़ने।
आज इंसेंटिव दिए उनको, इंसेंटिव ही नहीं, छोटी छोटी चीज़ें, आप राशन अच्छा दो, उनको खुश रखो, तो वो आपके साथ जुड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आप उनको ये मत समझो ये मेरा नौकर है, वो गलत है, करना पड़ता है।
हम्म। तो इतना माइक्रो मैनेजमेंट वहाँ पे हो जाता है आपसे? करना पड़ता है।
यही तो है बिजनेस, यही तो यूएसपी है।
<laughs> हाँ। हाँ।
आप ये, आप जब ये ट्रीट करने लगते हो कि अरे ये तो मेरा कर्मचारी है, तब काम नहीं बनता।
हम्म। हम्म।
आपको अपने बिजनेस के अंदर जो लोग आपके साथ काम कर रहे हो, खासकर खेती के बिजनेस में, वो आपके कर्मचारी नहीं होते, वो आपके पार्टनर ही होते हैं, क्योंकि वो आपके साथ काम से अलाइंड है।
हम्म। हम्म, वो तो है। हम्म।
पैसा तो सबको ही मिल रहा है, पैसा एक ऐसी चीज़ है, आप, आप तो ऐसे तो मैं अगर किसी जगह पे जाके मैं नौकरी कर लूँ तो पैसा तो मेरे को तब भी मिलेगा ही ना, लेकिन जो काम से अलाइनमेंट आता है ना, जो जुड़ाव है, वो पार्टनरशिप दिखा के ही आ सकता है।
राइट। हम्म। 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 <laughs> दोस्तों कमेंट कीजिएगा आपको क्या लग रहा है, इनका काम, इनके जो सोच है, जो इनका एजेंडा है, जिस तरीके से पूरे भारत भर में काम कर रहे हैं, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, क्योंकि आप भी एक Indian farmer है, हम भी एक Indian farmer है। आपके विचार अगर कमेंट में आते हैं तो हम और ज़्यादा कोशिश करेंगे कि फील्ड पे जाके भी वीडियो कर सकते हैं, जहाँ जहाँ पे हमारे किसान भाई।
बिल्कुल,
यहाँ तो बस एक मेन हब है जो गुड़गांव में है, लेकिन पूरे देश में जो है अभी ज़्यादा सबसे आसाम में है आपने बोला।
हाँ हाँ, असम में, आपके महाराष्ट्र में, वो मैंने बताया आपको, सोलापुर, उस्मानाबाद, औरंगाबाद, यहाँ पे तीन फार्म्स चल रहे हैं हमारे।
अच्छा। हम्म, अच्छा, वहाँ पे भी चल रहे हैं।
वहाँ पे जेरीनम है, शुगर केन है, चिलीज़ हैं, बनाना है, ये तीन चार फसलें वहाँ चल रही है, चल रही है, हाँ वहीं के वहीं सप्लाई कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा, ये सारा हार्वेस्टिंग हो के आप जहाँ के वहाँ सप्लाई करते हैं, तो ये पूरा जो है ज़ेटा फार्म संभालता है।
हाँ, ज़ेटा फार्म, ज़ेटा फार्म एक ब्रांड नेम है।
हम्म।
तो ये सारे फार्म्स को हमें ना, जैसे ओयो नहीं होते, हर होटल के ऊपर ओयो लिखा होता है, तो हम बोलते हैं ये पड़ोस वाला फार्म तो फार्म है, ये वाला फार्म ज़ेटा फार्म है।
हम्म। <laughs> हम्म।
<laughs> ऐसे
अच्छा, ये यहाँ पे भी बाहर बोर्ड लगा था ज़ेटा फार्म।
ज़ेटा फार्म, इसलिए आपने बोर्ड देखा होगा बाहर।
हाँ, बहुत बढ़िया।
जी।
और ये बताइए कि हमारे जो किसान देख रहे हैं उनको कुछ आप बताना चाहेंगे कि ज़रूरी टिप्स फार्मिंग में, आप इतने सालों से, कितने टाइम हुआ आपको ज़ेटा फार्म स्टार्ट किया?
ज़ेटा फार्म्स स्टार्ट किए मुझे हो गए टेक्निकली पाँच साल से मैं खेती कर रहा हूँ, ऑर्गेनाइज वे में मैं तीन साल से कर रहा हूँ, एक तरीके से मान लीजिए कंपनी वगैरह बना के।
हम्म। हम्म। हम्म, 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 हम्म,
किसानों को जो मैं टिप देना चाहूँगा वो मैं ये देना चाहूँगा कि इसको है ना रोज़मर्रा की हॉबी जैसे ना देख के सही में एक बिजनेस वाले तरीके से देखें।
हम्म।
आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मैं जितने भी किसान से मिलता हूँ, टू बी वेरी ऑनेस्ट 90% किसान मुझे ऐसे मिलते हैं जिनको ये नहीं पता होता कि उनके प्रोड्यूस की एक किलो की लागत कितनी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो सिर्फ ये देख रहे होते हैं कि मुझे आएगा कितना, पीछे की बैक कैलकुलेशन बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होती।
हम्म, मैंने मैंने डेढ़ लाख लगाया, तीन आने दो, चार आने दो, पाँच आने दो, या लॉटरी लगने दो, सट्टे की तरह देखते थोड़े।
है ना, सटे। और लेकिन वो डेढ़ आने में एक कॉस्ट ऑफ कैपिटल होती है, क्या पता कोई आदमी दो परसेंट के ब्याज में ला रहा हो उस, उस पैसे को, है ना, नुकसान में देख रहा हो, क्रेडिट साइकिल समझ में नहीं आती।
हाँ।
कई जगह पे क्या होता है कि पहले पैसा देना है कि बाद में देना है, मतलब बहुत सारी चीज़ें देखनी, मतलब इसको बिजनेस के तरीके से थोड़ा देखना।
हम्म।
मैं समझ सकता हूँ कि इसमें थोड़ा सा एजुकेशन या इकोनॉमी समझने का एक गैप है, ठीक है, वो तो आएगा ही, लेकिन ऐसा नहीं है कि नहीं समझ सकते।
हम्म, हम्म, हम्म।
आपने शायद इसके बारे में सुना भी होगा, हमने एक है ना ज़ेटा रोजगार योजना भी चला रखी है। हमने क्या सिस्टम बना रखा है कि हमारे पास जितने एकड़ होंगे हम हर दो एकड़ के ऊपर एक आदमी को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रोजगार देंगे ही देंगे।
हम्म। हम्म।
और उस रोजगार के अंदर क्या-क्या सिस्टम्स होंगे, जैसे मैंने आपको मंथली सिक्योर्ड इनकम बताया, प्रॉफिट का शेयर बताया, लेकिन और भी बातें हैं जो उनको हमारे साथ जुड़ने से मिलती है। क्या मिलती है?
हम्म।
एक तो उनका इंश्योरेंस होता है, दूसरी चीज़ मिलती है कि उनके बच्चों का पढ़ाई का एक सर्टेन लेवल का एक्सपेंस हम भुगतने की बात करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तीसरी चीज़, इस अप्रैल से हम इस चीज़ की कवायद भी शुरू करने वाले थे, मतलब अभी कर देंगे, मतलब खाली प्लान है पूरा, जिसके अंदर हम इंडिया की वो कंपनी बन, बनने वाले हैं जो एक प्राइवेट होने के बावजूद, agriculture में होने के बावजूद सबको पेंशन भी देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
ये पेंशन भी बना रखी थी हमने, क्योंकि हमारे मार्जिन अच्छे आ रहे हैं, स्केल अच्छा हो रहा है और हम चाहते हैं, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, आप, आपने सिर्फ एक एंगल सुना कि हम लोगों को रिटेन कर पा रहे हैं, ये कर पा रहे हैं, आपने वो वाला एंगल भी तो लोग भी तो छोड़ सकते हैं।
<laughs> बहुत ही बढ़िया। हम्म। हम्म। हम्म।
हम चाहते हैं वो हमसे जुड़ें,
हम्म।
हम्म।
जुड़े भी रहें आगे तक जुड़े, लेकिन हम चाहते हैं कि वो नहीं छोड़ें, उसके लिए हम क्या क्या और दे सकते हैं।
छोड़ भी सकते हैं, दिक्कत तो होती है हर चीज़ में।
तो हमने बोला आपके बच्चों की पढ़ाई खर्चा, साथ ही उनके माँ बाप की तीर्थ यात्रा का खर्चा हम दे सकते हैं।
हम्म। हम्म।
आज ग्राउंड लेवल पे अगर आप गाँव और उनका डेमोग्राफी देखो तो शहरों से बहुत अलग होता है।
हम्म। हम्म। वो तो है।
उनकी बहुत छोटी सी इच्छाएं होती हैं कि मेरा परिवार खुश रहे, बच्चे संभल जाएं, माँ बाप अच्छी तीर्थ यात्रा पे हो जाएं और अपना घर का खर्चा चलता रहे, करेक्ट।
हम्म। हम्म। <laughs>
इतनी सी चीज़ें चाहिए।
हाँ, हाँ, हाँ।
वो सब चीज़ें अगर आपने उनको प्रोवाइड करा दी तो उससे बड़ा क्या चीज़ है।
हम्म। मुझे एक, अ, मतलब, अ, ये लगा कि आपने इतने कम समय में जो है इतने करोड़ों का टर्नओवर कैसे किया, वो नहीं समझ। शुरुआत में आप, आपका कम, हम्म, हम्म, हम्म,
स्केल, स्केल की वजह से हम लकी रहे। ऐसे मान लीजिए कि जब हमने शुरुआत करी थी आज से साढ़े तीन साल पहले, तब हमने चौदह एकड़ से शुरू किया था।
हम्म। तो उस टाइम पे रेवेन्यू क्या था आपका?
उस टाइम पे तो आठ लाख रुपए था।
मतलब पर एकड़ एक लाख का रेवेन्यू था।
ना ना ना, एक लाख से भी कम रहा ना चौदह एकड़ में तो पचास हज़ार के लगभग।
<laughs> और फिर सेकंड, थर्ड, फोर्थ अभी तक कैसा है?
अब तो बहुत ही अच्छा है। लास्ट ईयर हमने छप्पन करोड़ किया था, आ, लगभग अट्ठारह सौ एकड़ से, सत्रह सौ अट्ठारह सौ एकड़ से लास्ट ईयर किया था।
हम्म। 1800 एकड़ से। बढ़िया है, उसमें किसानों को भी रेवेन्यू जा रहा है, आपको भी रेवेन्यू आ रहा है, सब लोग खुश है, सिस्टम भी चल रहा है।
हाँ, सब तो सर पूरा सिस्टम चल रहा है।
एक सवाल ये है कि बहुत सालों से ना हमारे, अ, पूरे देश में जो है ना कोई कंपनी आती है, contract farming करती है फार्मर्स के साथ, भाई आप आलू लगाओ, आलू निकलने के बाद हम आपका खरीदेंगे, ठीक है।
हाँ। हाँ। हाँ, बिल्कुल।
उसने आलू लगा दिया, वो बोलेंगे यार इसका साइज़ छोटा आ गया है, आप ना इसको 5 रुपए में लेना पड़ेगा हमें।
बिल्कुल सही बोले आप।
फिर वो सोचता है किसान, यार मैंने तो सोचा था 20 रुपए इसमें मिलेगा, लेकिन अब तो आप 5 रुपए में बेच रहे हो, फिर वो छोड़ देता है।
हम्म, हाँ, बिल्कुल सही बोले। तो आप सोचो यहीं पे हम डिफरेंट हैं।
हम्म। हम्म।
हमने कभी contract farming नहीं कराई।
हम्म।
अगर मैं contract farming कराता हूँ तो आपने तो पाँच रुपये और बीस रुपये वाली बात बोली, मैं दूसरा एंगल भी बताता हूँ।
हम्म। हम्म।
अगर आलू उगा ही नहीं तो किसान की कमाई कैसे होगी?
हम्म।
नहीं होगी।
वो तो है।
उगा ही नहीं तो आलू ही नहीं है तो मैं क्या खरीदूंगा? नहीं खरीदूंगा।
<laughs> नहीं।
मैं दूसरी चीज़ बोलता हूँ, यहाँ पे आलू के पैसे मैं दूंगा, बीज के पैसे मैं दूंगा, जैसी फसल होगी, छोटा आलू हो बड़ा आलू हो, उससे क्या फ़र्क है, मैं आपसे खरीद ही नहीं रहा हूँ।
हम्म। हम्म। <laughs> हम्म, हम्म, हम्म।
समझो इस चीज़ को। मैंने तो आपको पहले ही पैसे दे दिए ना, आपको तो मंथली इनकम आई गई।
हम्म।
अब जो आलू,
हम्म, मतलब जब एसोसिएशन में गए आपने पैसा दे दिया।
मैं तो मंथली इनकम आ रही है आपके पास, अब आलू नहीं भी उगे तो भी आपको तो मंथली इनकम आ गई।
हम्म।
मैं तो वो कह रहा हूँ, वो मेरी प्रॉब्लम है अब, क्योंकि वो आलू की फसल अब मेरी है।
हम्म। हम्म।
मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अब वो आलू छोटा हो बड़ा हो, क्वालिटी ख़राब हो अच्छी हो, मैकेन खरीदे चाहे मंडी खरीदे, उसे कोई वो रिस्क मेरा है,
हम्म। <laughs> हम्म। वो आपको रिस्की है वैसे भी, वो तो समझ गया मैं। आप पहले पैसा दे रहे हो तो रिस्क आपका हो गया, आप तो छोड़ नहीं सकते।
पैसा मेरा हो गया, छोड़ नहीं सकते। और दूसरा उसको वो भी रिस्क फ्री हो गया क्योंकि उसको मंथली मिल गया।
हम्म।
मैं ये भी कह रहा हूँ कि जब वो आलू बिका और असली में जब उस पूरी फसल के अंदर प्रॉफिट बना तो उस प्रॉफिट का भी एक हिस्सा मिल गया इनकम के साथ।
हम्म। हम्म। उसको कैसा पता चलेगा कि आपने इतने में बेचा है?
ये तो जग जाहिर होता है, इसमें मैं क्या छुपा लूंगा, आप खुद ही पता है जब आलू की प्राइस मार्केट में पाँच रुपए तो मैं कैसे दो रुपए बोल दूंगा।
<laughs> ये तो है। हाँ। हाँ, ये बात भी सही है ना, बहुत सही है, आपने एक एक चीज़ का मेरे को क्लैरिटी आ गया <laughs> बहुत ही अच्छे तरीके से।
हाँ हाँ
और आपको भविष्य के लिए बहुत बहुत best of luck, और अच्छे तरीके से ऐसे बढ़ते रहिएगा।
जी जी, thank you, thank you, thank you ji, thank you ji जी।
बहुत ही शानदार मुझे आपका काम लगा, बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग जो है हमेशा हमारे फार्म्स पे नई नई चीज़ें करने की कोशिश करते हैं, चाहे हम ग्रेप्स पे क्रॉप कवर करते हैं या हमारे शिमला मिर्च में हम डिस्टेंस बढ़ा के ट्रैक्टर से हम करने की कोशिश करते हैं, मैन पावर हटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ पे एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जहाँ पे आपको सबको एक साथ पैसा मिल सकता है। तो आपको क्या लगा इस पूरे वीडियो के बारे में, आपकी राय बताइएगा और सिस्टम को समझने की कोशिश कीजिएगा और इस वीडियो को बहुत सारा शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब अब <laughs> सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए, Indian farmer को सब्सक्राइब कीजिए।
तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक करते रहे मेहनत, क्योंकि वावर है तो पावर है। धन्यवाद।